हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। यदि आप जानने के इच्छुक हैं कि 20 मार्च First Shift में कितना नॉर्मलाईजेशन हुआ था, कंप्यूटर में कितने नंबर बढ़े थे और फाइनली जो आपका टेक्निकल पार्ट था उसमें कितने नंबर का नॉर्मलाईजेशन किया गया था। आज की वीडियो इससे संबंधित रहने वाली है और आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी यदि आप इस बात को जानने के इच्छुक हैं कि 20 मार्च First सेकंड वालों को कितने नंबर का नॉर्मलाईजेशन किया गया था। और दोस्तों, और इस आपको मैं बता देना चाहता हूँ, काफ़ी भाई जो है हमारे ये कमेंट करेंगे कि UPPCL TG2 नई भर्ती को लेकर क्या आप चल रहा है अपडेट। दोस्तों, अभी विभाग से अभी कोई ऐसी कोई सूचना नहीं है, बस यही है, अभी अभी निराशाजनक ही सूचना प्राप्त हो रही है। और फाइनली आज जो हमारे भाई हैं, यानी चार पांच भाई हमारे आज गोरखपुर गए हैं। सभी को पता है कि आज माननीय मुख्यमंत्री जी गोरखपुर में आज स्थित हैं, तो आज वहीं से उनकी मुलाकात होगी, क्योंकि उनके जो सेक्रेटरी हैं उनसे भी बात हो चुकी है। और हो सकता हो संभवतः जो हमारे भाई हैं गोरखपुर में, चार पांच हमारे भाई हैं आज भी पहुंचे हैं। अब उसके बाद कोई जानकारी मिलेगी तो आपको वीडियो के माध्यम से सूचित करा दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये वो RTI है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स। ये सबसे पहले मैं रोहित कुमार जी ने ये हमारे साथ जानकारी शेयर की है। सबसे पहले बहुत बहुत शुभकामनाएं इनके लिए कि हमने ये जानकारी, बहुत बहुत धन्यवाद है इनका। और दोस्तों फाइनली रोहित कुमार जी का सिलेक्शन भी हो गया है 20 मार्च First Shift से। अब दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे कि इनको कितना नंबर का नॉर्मलाईजेशन मिला था और कंप्यूटर में इनके कितने मार्क थे, कितने नंबर बढ़ाए गए। तो फाइनली सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद, इन्होंने हमारे साथ जानकारी शेयर की और हमने इनकी जो गोपनीयता है उसको भी बरकरार रखा है। इसमें वो इनकी जो डिटेल है वो प्राइवेट, वो हमने छिपा दी गई है। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे, पहले सबसे पहले जान लेते हैं इन्होंने RTI जो फिल की थी फ्रेंड्स, ये आपकी 7/12/2021 को RTI fill की थी और ये उत्तर प्रदेश के ही हैं रोहित कुमार जी। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये इन्होंने ये सवालों ये सवाल पूछे गए थे, यानी dear sir I want to know some question answer about advertise number B S A technician electric document verification के लिए कैटेगरी कट ऑफ कितना रहा। सबसे पहले इनका क्वेश्चन ये था और इन्होंने यहाँ पर अपना रोल नंबर मेंशन किया था, पंजीकरण संख्या मेंशन की थी। यदि आप भी RTI fill करना चाहते हैं तो आप देखकर RTI fill कर सकते हैं और हमें अपनी जानकारी शेयर कर सकते हैं ताकि हम उससे सभी भाइयों को जागरूक कर सकें और आपकी गोपनीयता बिल्कुल बरकरार रखी जाएगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे इन्होंने अपने रो मार्क और नॉर्मलाईजेशन मार्क ये पूछे थे कितने थे। और फाइनली मैं दोस्तों इनको बता देता हूँ कि ये इनके पार्ट वन में जो नंबर थे, यानी कंप्यूटर में 27.25 नंबर थे और पार्ट सेकंड की बात करें तो 104.75 इनके नंबर थे और शिफ्ट की बात करें तो 20 मार्च First Shift से ओबीसी के कैंडिडेट थे। और फाइनली इनका फाइनल सिलेक्शन भी हो गया है, क्योंकि इनका जो रोल नंबर है लास्ट में आप देखेंगे ये वाला बीस बारह पिचासी आपको यदि आप रिजल्ट में चेक करेंगे तो मिल जाएगा। अब फाइनली दोस्तों RTI का जवाब देख लेते हैं, वहाँ से क्या RTI से जवाब आया था। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं, इनका फाइनल सिलेक्शन हो गया है रोहित जी का और हमारे साथ इन्होंने जानकारी शेयर की। यदि आप भी शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको ईमेल एड्रेस मिल जाएगा, आप वहाँ से जानकारी शेयर कर सकते हैं। आपकी गोपनीयता बिल्कुल बरकरार रखी जाएगी।
तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने आरटीआई जो फिल की थी वो आपकी लगभग सात दिसंबर को आरटीआई फिल की थी और लगभग एक महीना से पहले में इनका अंदर से जवाब आ गया है, यानी 6 जनवरी 2022 को इनका जवाब इनके पास आ गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं रोहित कुमार जी हैं, वहाँ पर भी मेंशन किया गया था। और दोस्तों सात बारह दो हज़ार इक्कीस के संबंध में यहाँ आप देख पा रहे हैं तो इनका जो नंबर था यानी पार्ट वन में नंबर था आपका, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पैंतीस दशमलव आपका तैंतालीस इतना नंबर इनका पार्ट वन में था। और सेकंड पार्ट में बात करें तो एक सौ चवालीस नंबर, एक सौ चवालीस दशमलव जीरो छियानवे इनका नंबर था। अब दोस्तों पार्ट वन की इनकी बात करें तो पार्ट वन में इनके इन्होंने इन्होंने जो अपने नंबर बताई थे, ये ओबीसी से कैंडिडेट थे, इन्होंने सत्ताईस दशमलव यानी सत्ताईस दशमलव पिछहत्तर इनके नंबर थे। और इनका कितना हो गया, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पैंतीस नंबर इनका हो गया। तो लगभग पार्ट वन की बात करें तो मेरे भाई लगभग आठ नंबर का नॉर्मलाइजेशन इनका हुआ था। बीस मार्च की पहली शिफ्ट में ओबीसी के ये कैंडिडेट थे और लगभग आठ नंबर कंप्यूटर में इनका नॉर्मलाइजेशन होकर पैंतीस दशमलव तीन चार तीन नौ इनका हो गया। अब बात करते हैं फ्रेंड्स पार्ट सेकंड की बात करते हैं, यानी पार्ट सेकंड में इनका जो नंबर था, जो रॉ मार्क थे इनके, जो रियल मार्क थे इनके एक सौ चार दशमलव आपके सात पाँच नंबर थे। और फाइनली बढ़कर बात करें तो एक सौ चवालीस दशमलव जीरो नौ छः यानी लगभग चालीस नंबर का नॉर्मलाइजेशन आपका बीस मार्च की प्रथम शिफ्ट में किया गया था। और फाइनली दोस्तों ये ओबीसी के कैंडिडेट थे और इनका 144 नंबर बैठ रहा था और फाइनली इनका सिलेक्शन फाइनली हो गया है। तो सबसे पहले इन इन रोहित कुमार जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं फाइनल सिलेक्शन के लिए और बहुत बहुत धन्यवाद। इन्होंने हमारे अपनी जानकारी हमारे साथ शेयर की और हमने भी इनके साथ सारी गोपनीयता का बिल्कुल ख्याल रखा है। और दोस्तों यदि आप भी इसी तरह की जानकारी बच्चों के साथ शेयर करना चाहते हैं और उस पर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में, यदि आपने आरटीआई फाइल की है और उसके पास आपके पास जवाब है तो डिस्क्रिप्शन में आप ईमेल आईडी का आपको मिल जाएगी, उस पर आपको अपनी जानकारी शेयर कर देना है। आपकी जानकारी बिल्कुल गोपनीयता बिल्कुल रखी जाएगी, पूरा ख्याल रखा जाएगा आपकी सिक्योरिटी का। तो दोस्तों इस तरह से आपने देखा कि 20 मार्च में कितना, 20 मार्च की प्रथम शिफ्ट में कितना नॉर्मलाइजेशन हुआ था। और दोस्तों जल्दी हम 19 मार्च की फर्स्ट और 19 मार्च की सेकंड शिफ्ट पर वीडियो लेकर आने वाले हैं। तो दोस्तों आगे से चैनल पर बने रहें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। और दोस्तों जैसे ही जानकारी मिलेगी, आज जो हमारे भाई हैं वो गोरखपुर गए हैं मुख्यमंत्री जी से मिलने, और जैसे ही कोई जानकारी मिलेगी तो आपको वीडियो के माध्यम से सूचित करा दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, उम्मीद करता हूँ आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। एक बार फिर बता देना चाहता हूँ, लगभग आठ नंबर का पार्ट वन में नौ, नौ, आठ, आठ नंबर का हुआ था पार्ट वन में, और लगभग चालीस नंबर का पार्ट सेकंड में। और आपको शिफ्ट की बात करें तो बीस मार्च की आपकी जो फर्स्ट शिफ्ट थी उसकी बात ये हो रही है। तो आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ज़्यादातर इस वीडियो लाता रहता हूँ। तो thank you for watching this video, see you next time.